नमस्कार दोस्तों, तो हमारे पास आई है एक टीवी, इसमें जो फॉल्ट है आप देख सकते हैं, ये कुछ आवाज़ आ रही है, कट कट की आवाज़ आ रही है दोस्तों। और ना हमारी ये लाइट भी आप देख सकते हैं ग्लो कर रही है एकदम। तो चलिए हम दोस्तों इसको देखते हैं ओपन करके इसमें क्या फॉल्ट है। हमने कर लिया है टीवी को ओपन, चलिए हम निकाल लेते हैं प्लेट को बाहर। तो देखते हैं इसमें जो फॉल्ट है हमारा वो कहाँ पर आया। तो दोस्तों इसमें हम पहले ओपन कर लेंगे अपनी ये पिनें सारी, जो कि ये भी पिन है दोस्तों, ये हमारी पैनल और की की पिन है, इनको भी हमने ओपन कर लिया है। जी दोस्तों और आगे जो पिनें हैं दोस्तों, ये साउंड की दोस्तों आप देख सकते हैं, साउंड की भी हमने पिनें ओपन कर ली हैं। और टीवी काफ़ी पुरानी है, तो जो भी पिनें हैं सभी ओपन कर लेते हैं। और अब हम प्लेट को कर लेते हैं उल्टा। तो तो तब हम चेक करते हैं हमारी टीवी में जो फॉल्ट है वो कहाँ पर है। तो दोस्तों एसी कर लेते हैं ऑन, तो और मीटर को लगा लेते हैं दोस्तों एसी साढ़े सात सौ। तो दोस्तों हम जो पहले चेक करेंगे एसी वोल्टेज, तो आप देख सकते हैं हमारे जो एसी वोल्टेज हैं वो प्रॉपर बन रहे हैं ढाई सौ। अब दोस्तों हम चेक करेंगे डीसी फ़िल्टर पर कि हमारे डीसी वोल्टेज जो है वो बन रहे हैं या नहीं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे डीसी वोल्टेज प्रॉपर तरीके से बन रहे हैं। तो दोस्तों एसी सेक्शन में और डीसी सेक्शन में हमारा कोई फॉल्ट नहीं है। अब दोस्तों हम जो वोल्टेज चेक करेंगे 110, तो दोस्तों जो हमारा फॉल्ट है वो है दोस्तों आउटपुट सेक्शन में जो हमारे वोल्टेज हैं वो कम बन रहे हैं। आप देख सकते हैं ब्लिंक कर रहे हैं, सड़सठ अड़सठ अस्सी तक पहुंच रहे हैं, उसके बाद घट जा रहे हैं। दोस्तों ये जो कम वोल्टेज ड्रॉप हो रहे हैं दोस्तों, इसी की वजह से जो हमारी लाइट है वो ब्लिंकिंग कर रही है। चलिए दोस्तों हम देख सकते हैं कि हमारे जो वोल्टेज हैं 110 वोल्टेज जो कि प्रॉपर नहीं बन रहे हैं वो हमारे अठारह जीरो तीन की वजह से तो नहीं दब रहे हैं। तो दोस्तों हम पहले क्या करेंगे, अब देख सकते हैं यहाँ पर एक रेजिस्टेंस दी हुई है दोस्तों, पहले हम इसको निकाल लेते हैं, फिर उसके बाद चेक करेंगे दोस्तों हमारे जो वोल्टेज हैं वो <clears throat> क्लियर हुए या फिर वैसे ही दब रहे हैं। तो चलिए दोस्तों हम निकाल लेते हैं इसकी रेजिस्टेंस को, कर लेते हैं ओपन। तो दोस्तों देख सकते हैं हमने ये रेजिस्टेंस को यहाँ से ओपन कर लिया है।
दोस्तों इस हमारे रेजिस्टेंस का जो काम था वो काम था दोस्तों हमारा जो 110 वोल्टेज आप देख सकते हैं यहाँ से ये होते हुए दोस्तों यहाँ तक और यहाँ से यहाँ इस साइड डायरेक्ट ईएसटी पर जा रहा था। तो दोस्तों हमने ये रेजिस्टेंस कट कर दिया है। अब चलिए हम दोस्तों अपने वोल्टेज चेक करते हैं कि हमारे जो 110 वोल्टेज प्रॉपर हुए हैं या ड्रॉप अभी भी हो रहे हैं। तो दोस्तों हम प्लग कर लेते हैं इन। तो दोस्तों हमने प्लग लगा दिया है और मीटर को हम रख लेते हैं ताकि आप वोल्टेज देख सकें प्रॉपरली। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे जो 110 के 118 वोल्टेज जो प्रॉपर बनने स्टार्ट हो गए। दोस्तों जो हमारा फॉल्ट है दोस्तों वो ईएसटी के कहीं आसपास फॉल्ट है। अब चलिए हम देखते हैं कि दोस्तों हमारा जो फॉल्ट है वो इस साइड कहाँ पर है। तो दोस्तों ये जो फॉल्ट होता है या तो हमारा हमारी अठारह जीरो तीन जो कि आईसी लगी होती है, जो कि हम प्लेट को सीधा कर ले रहे हैं फिर आपको दिखा रहे हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं ईएसटी के पास में अठारह जीरो तीन आईसी लगी हुई है। या तो दोस्तों इसमें फॉल्ट हो सकता है या फिर दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो हमारी ट्रैक, जो हमारा ये ट्रैक गया हुआ है यहाँ से इसी ट्रैक में कोई फॉल्ट हो सकता है। चलिए हम दोस्तों देखते हैं कि हमारा जो फॉल्ट है वो कहाँ पर है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर एक हमारा ये कैपेसिटर लगा हुआ है। तो पहले हम दोस्तों इसे चेक कर लेते हैं कि दोस्तों कहीं हमारा ये तो ख़राब नहीं है। दोस्तों तो आप देख सकते हैं जैसे कि हमारा ये जो कैपेसिटर है हल्का सा फटा हुआ है। चलिए हम दोस्तों इस कैपेसिटर को निकाल के आपको दिखा रहे हैं। जो दोस्तों हमारा फॉल्ट है वो कैपेसिटर में ही है। तो चलिए दोस्तों हम इस कैपेसिटर को बाहर निकाल देते हैं, जो कि आप देख पा रहे होंगे दोस्तों हमारा जो कैपेसिटर है वो फट चुक फट चुका है। तो दोस्तों हमारे जो वोल्टेज वोल्टेज ड्रॉप हो रहे थे वो दोस्तों इसी कैपेसिटर की वजह से हो रहे थे। तो अब हम दोस्तों इसको निकाल लेंगे और अब हम अपना जो हमने ये लाइन यहाँ पर रेजिस्टेंस निकाली थी इसको वापस लगाएंगे और देखेंगे कि हमारी जो टीवी है वो उसका फॉल्ट क्लियर हुआ है कि नहीं है। तो दोस्तों अब हम क्या करेंगे, रेजिस्टेंस को वापस जोड़ देंगे।
आप दोस्तों देख पा रहे होंगे, यहीं इसी जगह से हमने रेजिस्टेंस को निकाला था और ये हमने दोस्तों वापस लगा दिया। चलिए दोस्तों अब हम करते हैं एसी लाइन दे करके चेक। तो दोस्तों हमारी जो टीवी है वो ऑन हो चुकी है, ईएसटी की आवाज़ आने लगी। अब चलिए दोस्तों हम करते हैं वोल्टेज चेक कि अभी हमारे कितने वोल्टेज ड्रॉप हुए हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं अब जो हमारी टीवी ऑन होने के बाद प्रॉपर वोल्टेज दिखाने लगे 102 के आसपास जो वोल्टेज हमारे बनकर आ रहे हैं। तो दोस्तों मैं आपको दिखा दे रहा हूँ कि हमारी जो टीवी है वो तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारी टीवी जो एकदम क्लियर ऑन हो चुकी है और एक बार मैं आपको वोल्टेज दिखा दे रहा हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे जो वोल्टेज हैं 199 के आसपास जो कि ऑन होने के बाद बच रहे हैं। तो दोस्तों ठीक है, वो टीवी ऑन होने के लिए इतने वोल्टेज काफ़ी है जो कि 100 110 के आसपास जो हमारे वोल्टेज रहने चाहिए। तो वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद। और जिसमें फॉल्ट था दोस्तों एक इस फिल्टर का फॉल्ट था जो कि आप देख सकते हैं, ये हमारा फटा हुआ है।